नमस्त दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्य सनातन में दो दिन से हमारे भाई बैन लगातार कमेंट करके कह रहे हैं कि पाकिस्तान में हिंदूओं के साथ बुरा बरताव हो रहा है राशन के नाम पर यानि कि पाकिस्तान में जहां पर चैनीज वाईरस बहुत बुरी दरीके से फैला हुआ है जहां पर जो सुविधाय है वो बहुत कम है भारत की अपेक्षा वहां पर जब राशन बाटने की बात आई तो उस टाइम पर वहां के हिंदूओं के साथ में और खास दोर पर कि जो स एविडेंस के अभाव में मैंने उसके उपर वीडियो नहीं बनाया था और क्यूंकि सोसल मीडिया पर बहुत सारी बाते चलती रहती हैं अक्सर और मैं नहीं चाता था कि किसी भी तरीके से कोई भी गलत न्यूज समाज में जाए इसका ध्यान रखना विशेश होता है लेक सिंद्प्रांत के हिंदूों का जो दुख था जो दर्द था वो सब के सामने रखा अगर आप इसी स्थिती को भारत में दोराने का प्रयास भर भी करेंगे तो आप यह समझ लीजे कि यूएन जो है चारों तरफ से तोप लगा करके पूरे देश को उड़ा देगा क्योंकि आप खास बात ही देखिए कि सरकारों के खिलाफ बोलेंगे सडके जाम करेंगे दिल्ली में आग लगाएंगे तबली की जमातों को अपने घरों और मस्जिदों में रोक करके रखेंगे ताकि यहां से वाइरस फैल सके पूरे देश के अंदर आज जो हाहाकार मची हुई है जो ग्राफ उपर चड़ रहा है वो केवल और केवल इन ही के इन बेहूदी और जहालियत से भरी हुई जो रणीतिया रही है उनहीं की वज़े से चड़ रहा है मलेशिया में भी तबली की जमातों के बाद में ही चाइनीज वाइरस के संक्रमन और उसे मरने वाले जो तने पर बढ़ा था भारत वर्ष में भी वही गलती दो रहा ही गई लेकिन हम उनको कुछ कह नहीं सकते सरकार उनको कुछ कह नहीं सकती अगर हम भारत वर्ष में देखें यहां के लोगों को ततकाल स्विधाय परदान की जा रही है फिर भी उस वीडियो के नीचे जो भारते उने गंद मचाया है उसको देख करके मुझे और ज़्यादा बहुत दुख हुआ भारत में भारती मुसल्मानों को कितनी priority दी जाती है 40 करोड होने के बावजूद अलप संख्यक कहा जाता है अलप संख्यक के नाम पर सारे सुक्सुधनाओं का भोग करते हैं उसके साती सात फिर विक्टिम कार्ड भी खेलते हैं साती सात अपने मजहवी जो काम है उनको लोकडाउन के बावजूद भी पूरा करते हैं फिर भी पाकिस्तान में पिडित हिंदों का पक्ष लेने के लिए भी इनकी मा मर गई इन्होंने तुरंट वहाँ पर जो कमेंट किये हैं आप लोगों को वैसे तो खुझ जा करके पढ़ने चाहिए लेकिन दो चार को मैं यहाँ पर रखता हूँ एक ने तो यहाँ तक कह दिया के तू तो गोधी मीडिया है जाने के पाकिस्तान में हो रहे, सिंध प्रांत में हो रहे, दुख जो हिंदू है, जो सिख है, उनके उपर हो रहे है अत्याचार कोई पहली बात नहीं है वहाँ से अलरड़ी बहुत सारी ख़बरे आती है लेकिन फिर भी आज तक को गोधी मीडिया बता करके सैड करने की कोशिश की जा रही है एक बंदे ने तो कमेंट किया और उसने कहा के तुम लोगों को भारती मुसल्मानों के उपर जादा ध्यान देना चाहिए क्योंकि हम लोग यहाँ पर बहुत ज़दा परेशान है J&K में तो नेट बंद है मतलब लोगडाउन के टाइम पर जहां पर लोगों तक राशन पहुचाना है और उनको जो सुधाए हैं चिकित सा मोहिया कराना और इस तरीके के जाहिल जिहादियों को डूंडूंड करके निकालना जो तबलीक के नाम पर कुरान नहीं बलकि कोरोना का प्रचार प्रसार कर रहे हैं वो एक बहुत बड़ा चुनोती है संकट भरा समय है इन सालों को क्या चाहिए इनको चाहिए महाँ पर नेट इनको नेट की सुविधा चाहिए 30 साल से कश्मीरी हिंदू घर के भी न रह सकते हैं लेकिन J&K में रहने वाले जिहादी कौम नेट के भी न नहीं रह सकती है भारत में पलने वाले कुछ ऐसे जो मुसल्मान है जो वाकई में जो दूसरे अच्छे मुसल्मान भी हो सकते हैं कम से कम इन मामलों में कि जिनके अंदर कम से कम सम्वेदना तो हो उन लोगों का भी नाम बदनाम करवाते रहते हैं भारत वर्ष में जिस प्रकार का ढिला ढाला रवया अभी तक हमने देखा है तबली की जमात के नाम पर 16 मार्च का वो ओर्डर दिल्ली सरकार का सामने आ चुका जिसमें कहा गया था कि किसी प्रकार के धार्मिक मजहभी कारेक्रमों को अभी रद्द करना पड़ेगा आगे इनकी कोई भी अनूमती नहीं दी जा रही है 16 मार्च के बावजूद वहां पर हजारों लोगी कठा हो जाते हैं इसमें भी politics फिर से खेल जाती है मैंने बताया ना victim card खेलना भी चाहिए इनको मैंने बताया ना कि इनको victim card भी खेलने को चाहिए तो बहुत सारे tweets ऐसे आए कि ये लोग तो तकरीबन 5 जार थे 6000 थे लेकिन उनमें सिर्फ 1400 ही बचे थे बाकी लोग तो निकाल ले गए सिर्फ 1400 ही तो बचे थे तो क्या वो सरकार को नहीं बता सकते थे कि हम यहाँ पर हैं और हमको निकाला जाएं जब लाखों मजदूरों को उनके घर तक भेजा जा सकता है तो 1400 लोगों को उनके देशी भेजा जा सकता था लेकिन असलियत मैं आपको बताओ कि उन लोगों में से भी अधिकतर लोगों के वीजा जो थे खतम हो चुके थे सही बात और असली बात यह है कि वीजा खतम हो चुके थे वो फिर भी जमे पड़े थे और अब उनको पकड़ जाने का ढर था इसलिए उनको छिपा करके रखा गया था आपको क्या लगता है कि उन 1400 लोगों ने अपनी जानकारी नहीं दी पुलिस भी उनको नहीं पकड़ पाई बस इतनी सी बात नहीं मेरे भाई पडोसियों तक ने उनकी जानकारी को छिपा करके रखा आपको यादोना चाहिए दिल्ली के अंदर बहुत सारे लोगों को खीच करके एक पारशद आमादिम पार्टी के पारशद ताहिर हुसेन के घर में ले जाया गया वहाँ पर उनको गोदा गया, मारा गया, फैंक दिया गया लेकिन क्या किसी भी ताहिर हुसेन के पडोसियों ने ये बात आ करके बताई नहीं बताई क्योंकि उम्मा का सवाल है भाई 57 देश है, 180 करोड एक कौम के लोग है और वो कौम चाहे कहीं पर भी क्यों ना हो, वो सारी के सारी एक है इसी लिए पाकिस्तान के मुसल्मानों को जिस टाइम पर ये कहा जा रहा है कि भाई ये तुम अन्याय कर रहे हो सिंध परांत के हिंदो के साथ में भारत में बैटे हुए मुसल्मानों का भी खोन उबल जाता है और वो वहाँ पर आज तक कोई गाल्या देनी शुरू कर देते है ये चीजे बहुत स्पस्ट हैं मैंने पिछले वीडियो में भी जो आप लोगों ने नहीं देखा है प्यार उसको इतना नहीं दिया है मुझे नहीं पता क्यों नहीं देख रहे हैं आप उसको उसमें भी ये बात बताई थी बहुत स्पस्ट तोर पर बताई थी और अब फिर मैं इस बात को दोहराता हूँ कि जब आप इनके घुरों को, मस्जिदों को, मदर्सों को खोधने पर आएंगे, खोजने पर आएंगे तो उनमें से बहुत सारी चीज़े निकल करके सामने आएंगी लेकिन ये चीज़े तो इस पश्ट दिखाई दे रही हमको इनका इस तरह के से छिपाना जिन लोगों का पासपोर्ट नहीं अनके पास जिन लोगों का वीज़ा खतम हो चुका है उन लोगों को छिपाना आदेश आने के बावजूद फिर भी लोगों को छिपाई रखना लोगों को मार दे जाता है लेकिन अपरादियों को छिपाई रखना ये सब चीजें ये सब चीजें तो स्पष्ट हो चुकी हैं फिर भी न जाने क्यों सैकिल और हिंदू और अपने देश की सरकारें नहीं जागती हैं अगर ये नहीं जागी तो हम अपने आप ही सुला दिये जाएंगे ये रियालिटी है इसलिए पूर्ण वहिशकार करें पू ये जाहिल जिहादी थे और विदेशों से आई हुए इनकी कौम इनकी उम्मा के लोग थे उन सब को बसों में भर करके ले जाया जा रहा था यहां अब एक पॉइंट सबसे खास आता है जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि एक जिहादी जब खुद मरने जा रहा ह होता है तो वो ये तै कर लेता है कि अब मैं काफिरों को भी कुछ ना कुछ हानी पहुचा करके जाओं ताकि मैं गाजी ना सही तो बलकि सही तो कहलाई लूँ ऐसे समय में उन लोगों ने सडकों पर सी से खोल खोल करके ठूकना शुरू कर दिया स्वेता सिंग जो आज तक अब आप इसको क्या कहेंगे मैं हर चीज को खोल खोल कर आप लोगों को बता देता हूँ अब आप इसको क्या कहेंगे उसको क्या कहेंगे और जो लोग समझदार हैं उनके लिए तो नहीं लेकिन जो लिबरांडूस जो सैकुलर हिंदूस इन चीजों को समय रहते समझने का प्रयास नहीं करते हैं मैं उन सब को इन सब ख़बरों के एक साथ कंक्लूजन पर पहुंचाना चाहता हूँ इन सब को एक साथ बैठ करके सोचिए फिर सोचिए कि ये लोग कहना क्या चाते हैं और करना क्या चाते हैं एक बार राजनात सिंग जी ने एक बात कही थी कि हर साप जहरिला नहीं होता लेकिन हम हर साप से कटवा कर भी नहीं देख सकते कि तू जहरिला है अत्वा नहीं है साप का काम है काटना, साप का काम है जहर फैलाना, साप का काम है सामने वाले क्यो मृत्यू के पाश में डालना इसलिए समझदार को तो इचारा ही काफी होता है इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धरम की जाए जय हिन्वन्दे मातरम